है कि जो भी सिक्का आपका गवर्नमेंट ने बनाया है उसके अंदर किसी ना किसी सिक्के के अंदर गलती हो जाती है, ठीक है, तो वो रिजेक्टेड सिक्का या डिफेक्टेड सिक्का जो होता है वो म्यूल कॉइन कहलाता है।
डिफेक्ट हो गया। डिफेक्ट हुआ। ये कहते नकली है।
मैंने मैंने दस एरर कॉइन खरीदे हैं दस। और एक एरर कॉइन कम से कम मैंने पंद्रह सौ सोलह सत्रह सौ खरीदा है।
अच्छा।
अंदर मैं देने गई पता उसकी वैल्यू क्या था? ओनली फिफ्टीन रुपीज पंद्रह रुपए। ऐसा इतनी वैल्यू क्यों नहीं लगा रहे?
एक मिनट भाई साहब, ये देखो भाई साहब लेके खड़े हैं उन्नीस सौ उनतालीस का ढाई लाख रुपए कीमत है।
कैसे नकली है बताओ? कैसे नकली है? कैसे कैसे नकली?
आप दिलाओ इनको ढाई लाख रुपए, बताओ।
बुक भी गलत हो सकती है क्या?
और ये किताब तीन साल पहले की है, आज की तारीख में इसकी कीमत चार लाख रुपए होनी चाहिए।
का है अगर असली हो
आपने अंदर दिखाया था?
हाँ।
आप एक ने पचास को दिखा दिया
अच्छा।
और यही ज्वेलर लेगा
नकली ही बताते हैं
और ये कह रहे
बड़े आराम से।
अंदर जाके।
अरे ये ज्वेलर के पास जाके देखें, ज्वेलर इसको अभी ले लेगा,
हैं कि
अभी लेगा वो।
हजार रुपए में चांदी के भाव ले लेगा, कैसे नकली है?
हाँ चांदी के भाव में तो ले लेगा।
और और कह रहे हैं कि असली अगर है असली अगर है अभी हम आपको पचास लाख रुपए इसके दे
तो फिर तो हजार तो दें हजार में नहीं लेते।
फेसबुक पे राजज्ञानी ने बोला है कि जय माँ वैष्णो देवी का जिसके पास सिक्का है, मैं
ये मेरे पास सारे सन के हैं अलग अलग।
वैष्णो देवी।
हाँ मैं ढाई लाख के बदले पाँच लाख दूँगा, मेरे पास अभी पड़ा हुआ है, है ना, अभी भी है, लेकिन अभी उनको दिखाया गया, बोला ये किसी काम का नहीं है।
मैं हाँ फ़ोटो भी है वो फ़ोटो भी है निकाल के दिखाई बोले कि ये मैंने नहीं बोला।
अभी परसों मुझे एक लड़का मिला, इन्होंने वो वीडियो मैंने भी देखा कि 2021 का अगर एच इंसेक्ट का है तो छह हजार रुपए की कीमत है।
हाँ बोलते हैं।
एक लड़का परसों 24 साल का तीन नोट लेके घूम रहा है, किसी काउंटर वाले ने उसको अटेंड ही नहीं किया। वो कहता है राजज्ञानी जब जाएगा ना मैं अठारह हजार रुपए उसी से लेके जाऊँगा।
आप बताइए। देती हूँ।
अभी उनसे एक बंदा मिला था, उन्होंने बोला था कि आपके पास अगर जय माँ वैष्णो का सिक्का है
ये छोटा लड़का।
ना।
साइन बोर्ड का, अगर दस रुपये का है तो मैं ढाई लाख की जगह उसको मैं पाँच लाख दूँगा,
हाँ।
कुछ नहीं ले रहे कुछ नहीं ले
आप exhibition में लेके आओ। लेकिन यहाँ ये मांगने के तैयार नहीं राजज्ञानी।
और ऐसे ही एक रुपए का गेहूँ का बाली वाला है एक्सीडेंट मार का।
रहे वो तो मान ही नहीं रहे उसको। हाँ।
वो अंदर जाइएगा वही मिल जाएँगे राजज्ञानी।
उसने ढाई लाख बोले थे। और बोला कि अगर मैंने ढाई लाख बोले हैं ना
आप तो किताब खरीदने की बात करें, मैं तो किताब लेके
नहीं तो आप इस, आप इस न्यूज को,
नहीं नहीं नहीं
घूम रही हूँ।
आप इस न्यूज को आगे बढ़ाओ ना भाई, ये फेक मत करो।
उन्होंने बोला कि अगर उन्होंने बोला अगर
ये
इसीलिए बनाई
मैंने ढाई लाख
पब्लिक कहाँ कहाँ से आती है ना।
जा रही है, इसीलिए बनाई जा रही है कि
बोले
इसको छापो।
अवेयरनेस हो लोगों में।
आप थे ना मेरे साथ अभी, आप थे ना मेरे साथ अंदर में, ये भाई साहब मेरे साथ थे अभी।
पब्लिक हाँ।
अच्छा।
उन्होंने बोला कि ढाई लाख मैंने अगर बोले हैं ना तो पाँच लाख दूँगा।
पब्लिक को पता तो लगे ना क्या हो रहा है ये।
मैंने कहा सर और बताइए।
सबसे बड़ा फेक है तो राजज्ञानी और महेश वर्मा फेक है।
अब अगली कॉइन exhibition देख लो ना, फ्लॉप हो जाए
फेसबुक पे जो आदमी मांग लेता है रजिस्ट्रेशन फीस नहीं है, वो उसकी गलती है, वो फेंकता ही है।
डेट भी दे दी।
और यहाँ अगर सबसे बड़ा फेक है तो राजज्ञानी और महेश वर्मा।
डेट भी आ गई है।
तीन महीने के बाद कभी अगली।
दोस्तों, दिल्ली की मुद्रा प्रदर्शनी का अंतिम दिन था और वहाँ पर हमें काफी सारे लोग मिले जो अपने पुराने नोट और सिक्के बेचने आए थे। लेकिन जैसा कि आपने शुरुआत की वीडियो क्लिप में देखा कि वहाँ पर उन लोगों के नोट और सिक्के नहीं बिक रहे हैं जो नोट और सिक्के राज ज्ञानी सर और बाकी के असली बायर अपनी वीडियो में लाखों रुपए कीमत के बताते हैं, लेकिन वही नोट और सिक्के जब वो लेकर के मुद्रा प्रदर्शनी में आए तो कोई भी बायर इतनी कीमत देने के लिए तैयार नहीं था। तो दोस्तों, आज तक हम आपको यही बात अलग-अलग तरीकों से कितनी बार समझाने की कोशिश कर चुके हैं, लेकिन फिर भी आप लोग वही गलती करते हैं। यानी कि अगर हम एक रुपए के गेहूँ की बाली वाले सिक्के की दो लाख रुपए कीमत बताते हैं तो ऐसा नहीं है कि एक रुपए के गेहूँ की बाली वाले जितने भी सिक्के हैं उन सब की कीमत इतनी मिलेगी, बल्कि वो सिक्का किस वर्ष में जारी किया गया है, मिनट मार्क क्या है, ये सभी चीजें भी बड़ी भूमिका निभाते हैं किसी भी सिक्के की कीमत तय करने में। और जो नोट और सिक्का हम दिखाते हैं उसमें जो भी खूबियाँ होती है वो सभी क्वालिटीज आपके नोट या सिक्के में भी होनी चाहिए, तभी तो हम आपको वो कीमत देंगे जो हम वीडियो में बताते हैं या फिर न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी के द्वारा जो कीमत तय की गई है।
दोस्तों, अब तो नोट और सिक्कों की किताबें भी बहुत मिलती है, जिसमें इन नोट और सिक्कों की सूक्ष्म से सूक्ष्म जानकारी दी गई है और असली कीमत भी बताई गई है। तो दोस्तों, हमारे कहने का मतलब यह है कि जब तक आपको पुराने दुर्लभ नोट और सिक्कों के बारे में पूरी जानकारी नहीं होगी, तब तक आप अपने नोट और सिक्के नहीं बेच सकते। जैसा कि आपने वीडियो की शुरुआत में देखा कि कुछ लोग अपने नोट और सिक्के करेंसी exhibition में बेचने के लिए आए थे, लेकिन उनके नोट और सिक्के नहीं बिक रहे थे और इस वजह से वो लोग बायर्स पर गुस्सा निकाल रहे हैं। अपनी गलती को स्वीकार करके उसमें सुधार करेंगे, तभी आपके नोट और सिक्के बिकने वाले हैं। और हमने आपको ये भी बहुत बार बताया है कि किसी भी मुद्रा प्रदर्शनी में जाने से पहले उस मुद्रा प्रदर्शनी के बारे में पूरी जानकारी जान लेनी चाहिए, जैसे कि वहां पर कौन-कौन से नोट और सिक्के बिकने वाले हैं, उन नोट और सिक्कों में क्या खूबी होनी चाहिए, कितनी कीमत मिलने वाली है किसी भी नोट या सिक्के के बदले। क्योंकि दोस्तों, कई बार कुछ विशेष तरह के नोट और सिक्कों को खरीदने के लिए ही कोई मुद्रा प्रदर्शनी लगाई जाती है और आप अगर कोई दूसरी करेंसी लेकर उस मुद्रा प्रदर्शनी में जाएंगे तो कैसे बिकेंगे, आप ही बताइए। अब इस बात को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि हमें जब भी अपने कलेक्शन के लिए किसी नोट या फिर सिक्के की आवश्यकता होती है तो हम उसकी वीडियो बनाकर डाल देते हैं और जितने भी लोगों के पास उनमें से कोई भी नोट या सिक्का होता है तो वो हमारे वीडियो के नीचे कमेंट कर देते हैं और हम उनसे संपर्क करके उसे खरीद लेते हैं। लेकिन उसके अलावा कोई और नोट या सिक्का किसी के पास होता है और वो उसे बेचने के लिए हमारे उस वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, फिर भी उनसे कोई भी असली बायर संपर्क नहीं करता है। तो कोई भी मुद्रा प्रदर्शनी हो या पुराने नोट और सिक्कों की वीडियो, जब तक आपको पूरी तरह से उसके बारे में जानकारी नहीं होगी तब तक आप नोट और सिक्के नहीं बेच सकते। लेकिन आज आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है, क्योंकि अगले शुक्रवार से ही एक और करेंसी exhibition शुरू होने जा रहा है और उसके लिए हमें बहुत बड़ी मात्रा में पुराने नोट और सिक्कों की आवश्यकता है। इसलिए आपके पास कोई भी दुर्लभ नोट या सिक्का पड़ा है तो आप हमारे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बेच सकते हैं। बाकी इस वीडियो में आगे हम आपको हमारे व्हाट्सएप नंबर, दुकान का एड्रेस और संपर्क की संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, जिसमें से आपको जो भी सही और सुरक्षित लगे उस तरीके से हमसे संपर्क कर सकते हैं और अपने तमाम नोट और सिक्के बेच सकते हैं। ध्यान रहे कि हम कभी भी किसी नोट या सिक्के की छोटी-छोटी डिटेल्स पर बात नहीं करते, जैसा कि फर्जी और फ्रॉड लोग करते हैं। लेकिन जितने भी नोट और सिक्के हम वीडियो में दिखाते हैं वो सभी बहुत ही कीमती और दुर्लभ होते हैं। साथ ही हम उन सभी नोट और सिक्कों को खरीदते भी हैं, इसीलिए वीडियो में उन्हें दिखाते हैं। तो अगर हमारे वीडियो में दिखाया गया कोई एक भी नोट या सिक्का आपके पास हो तो आप तुरंत हमें वो बेच सकते हैं।
तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Avinash Yadav numismatic society of India का रजिस्टर्ड मेंबर और पुराने नोट और सिक्कों का असली बायर स्वागत करता हूं आपका हमारे इस rare currency के सबसे बड़े असली YouTube channel real coin company पर। और अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिए, जिससे हमारी आगे आने वाली तमाम वीडियो भी आपको सबसे पहले मिलेगी। और अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए आप हमारे किसी भी वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे और उस कमेंट का कोई भी असली बायर रिप्लाई देगा तो उसका भी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। दोस्तों, अगर कोई भी बायर आपके कमेंट का रिप्लाई देता है आपके नोट और सिक्के खरीदने के लिए या आपकी मुद्रा से जुड़ी कोई भी जानकारी लेने के लिए, तो अगर आप उनको तुरंत जवाब नहीं देते हैं, हाथों हाथ वो जानकारी उपलब्ध नहीं कराते हैं, तो फिर बायर के पास इतना समय नहीं होता है कि वो आपके जवाब का इंतजार करे। दोस्तों, किसी भी वीडियो के नीचे कमेंट करके पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए उस वीडियो को पूरा देखना भी जरूरी है और अपने नोट और सिक्कों की पूरी डिटेल लिखना भी आवश्यक होता है, वरना कोई भी असली बायर आपके कमेंट का जवाब नहीं देंगे, आपसे संपर्क नहीं करेंगे। वीडियो में बताई गई हर एक बात नोट और सिक्के बेचने के लिए जरूरी होती है और आपको अपने नोट और सिक्के बेचने से पहले इन सभी बातों को समझना ही होगा, इसलिए वीडियो को स्किप करके देखना अब छोड़ दीजिए। अगर जल्दी से अपने नोट और सिक्के बेचने हैं तो दोस्तों, अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज करेंसी बायर्स पर देख रहे हैं तो इस पेज को फॉलो करके वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कर दीजिए। और अगर आपके पास पुराने नोट और सिक्कों का ज्यादा कलेक्शन है या फिर आप किसी वजह से अपने नोट और सिक्कों की पूरी डिटेल लिख नहीं सकते, तो आप हमारे इस पेज के मैसेज में अपने तमाम नोट और सिक्कों की फोटो और वीडियो बनाकर भी भेज सकते हैं। लेकिन फोटो एकदम साफ सुथरी और अच्छी क्वालिटी में दोनों तरफ से लेकर भेजनी है। और अगर वीडियो बनाकर भेज रहे हैं तब भी उस वीडियो में अपने नोट और सिक्कों को एक एक करके पलट कर जरूर दिखाना है। दोस्तों, हमारे फेसबुक पेज करेंसी बायर्स पर कई असली बायर की वीडियो भी हमने डाल रखी है। उन वीडियो के नीचे कमेंट में भी आप अपने नोट और सिक्कों की फोटो और वीडियो पोस्ट कर सकते हैं। अगर आप सचमुच पुराने नोट और सिक्के बेचकर लाखों रुपए कमाना चाहते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि पुराने नोट और सिक्कों के exhibition कब और कहां लगते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि किसी कॉइन शॉप पर पुराने नोट और सिक्के कैसे बेचते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना।
दोस्तों, जब भी आप फेसबुक या यूट्यूब खोलते हैं तो ऐसे कई वीडियो सामने आएंगे जो पुराने नोट और सिक्के बिकवाने का दावा करते हैं। कई वीडियो में तो पुराने नोट और सिक्कों की कीमत इतनी अधिक बताई जाती है कि उस पर यकीन कर पाना भी मुश्किल होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इनमें से नब्बे फीसदी से भी अधिक वीडियो फेक होते हैं? जी हां दोस्तों, कुछ फर्जी और फ्रॉड लोग आपके साथ फ्रॉड करने के लिए नोट और सिक्कों की इतनी बड़ी कीमत बताते हैं कि आप लालच में आकर उनसे संपर्क करते हैं और फिर वो आपके नोट और सिक्के बिकवाने के नाम पर आपसे कई बार रजिस्ट्रेशन फीस के तौर पर पैसों की डिमांड करते हैं। इसलिए एक बात मैं पहले ही आपकी क्लियर कर देता हूं कि पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए किसी भी तरह का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है और एक रुपया भी रजिस्ट्रेशन फीस नहीं लगती है। अब आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि किसी भी वीडियो को देखकर कैसे पहचानें कि वो किसी असली बायर की वीडियो है या फिर फ्रॉड व्यक्ति की। दोस्तों, सबसे बड़े असली बायर की अगर बात करूं तो इंडिया में सिर्फ पांच छह ही ऐसे बायर है जो सभी तरह के पुराने नोट और सिक्के खरीदते हैं। किसी भी देश की rare currency हो, कितनी भी पुरानी मुद्रा हो, किसी भी धातु से बनाई हुई कोई करेंसी हो, आप इन पांच सबसे बड़े बायर को बेच सकते हैं। और इन बायर्स की कॉन्टैक्ट की पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में देने वाला हूं कि कैसे आप इन पांच बायर्स को फोन करके अपने नोट और सिक्कों का वैल्यूएशन करवा सकते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी बायर की कॉइन शॉप पर जाना चाहते हैं तो कैसे जाना होगा, इनकी नोट और सिक्कों की दुकान का एड्रेस क्या है, दुकान पर काम करने वाले बायर्स के फोन नंबर क्या है, कौन सी दुकान पर कौन से नोट और सिक्के खरीदे जाएंगे। इन पांच बड़े बायर में एक राज ज्ञानी जी है, अविनाश यादव, यानी कि मैं खुद भी सभी तरह के पुराने नोट और सिक्के खरीदता हूं। पर पहले वीडियो में बताई गई जानकारी को पूरा समझने के बाद ही फोन करना है। ऐसा नहीं है कि नोट और सिक्कों की किसी भी वीडियो को स्किप करके देख लिया और नंबर निकालकर सीधा फोन कर दिया। अगर ऐसा करोगे तो बायर आपसे बात नहीं करेंगे और हो सकता है कि आपके नंबर को ब्लॉक भी कर दे। नोट और सिक्के बेचने का मौका मिलता है तो आराम से पूरी सावधानी से पूरी प्रक्रिया को फॉलो करें, उसके बाद फोन करना है, क्योंकि जल्दबाजी करके तो आपने आज से पहले देख लिया, लेकिन क्या आपके नोट और सिक्के बिके? नहीं ना। तो अब जल्दबाजी नहीं बल्कि समझदारी से काम लीजिए, तभी किसी असली बायर से संपर्क हो सकता है। पर दोस्तों, मैंने इस real coin company YouTube channel के माध्यम से पांच लाख से ज्यादा लोगों की हेल्प की है और उनके नोट और सिक्के भी सेल करवाए। अगर आपसे मैं अभी तक कांटेक्ट नहीं कर पाया हूं, आपके पास में मेरे अभी तक नंबर नहीं है, तो इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको जो इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं ये यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी। आपको पता है ये 90% लोग फेक है, एक भी नंबर नहीं देते हैं, फेक कीमत बता देते हैं, एड्रेस भी नहीं देते हैं और कुछ लोग नंबर देते हैं, वह नंबर सही नंबर नहीं होते हैं। ऐसा आपने अक्सर देखा होगा यूट्यूब पर।
लेकिन दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको 10-15 बायरों के नंबर मेरे पास है। मैं झूठ नहीं बोलता, झूठ बोलने से कोई फायदा नहीं है। इस वीडियो में तीन चार रियल बायर के नंबर देने जा रहा हूं जो इंडिया के बिगेस्ट बायर्स है और जो रियल में सिक्के और नोट खरीदते हैं, उनकी real price आपको मिलती है और साथ में रियल एड्रेस exhibition का इसके साथ में आपको देने जा रहा हूं। नोट और सिक्कों के बारे में इंफॉर्मेशन कि आप नोट और सिक्के घर बैठे बेचना चाहते हैं तो वो कैसे बेचेंगे, बायर्स से कांटेक्ट करेंगे तो बेहतर रहे।